एज ए टूरिस्ट हम लोग बहुत सारी जगह पर घूमने के लिए जाते हैं, बट बहुत बार ऐसा होता है हम किसी जगह पर फर्स्ट टाइम जा रहे हैं, हमें पता नहीं है वहाँ के कल्चर के बारे में, वहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, तो कुछ लोग हम लोगों को स्कैम करने का ट्राई करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 40 मोस्ट स्कैम्स जो पूरी दुनिया भर में होते हैं, जो आपके साथ में हो सकते हैं, जो मेरे साथ में भी हो सकते हैं। पहले जो दो स्कैम्स हैं उनका नाम है ब्रेसलेट स्कैम्स और रोज स्कैम। ये मोस्टली होते हैं पेरिस में, रोम में, कायरो में, बार्सिलोना में। इन जगहों पे ये स्कैम्स ऐसे होते हैं, अगर एज ए टूरिस्ट आप स्ट्रीट में वॉक करें तो कोई आपके पास में आएगा, आपके हाथ में ब्रेसलेट बांध देगा या आपको फोर्स करेगा ब्रेसलेट बांधने के लिए। जब तक आप उसको मना कर रहे होंगे तब तक वो आपको पिक पॉकेट कर लेगा, यानी कि आपकी जेब काट लेगा या उसका कोई दोस्त आपकी जेब काट चुका होगा। अगर आप किसी लड़की के साथ घूम रहे हैं, आपकी गर्लफ्रेंड या आपकी दोस्त से फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई आके उसको रोज़ देगा और इसी बहाने जब वो उसको रोज़ देगा तो आपको बोलेगा कि आपको अब ज़्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे। अगर वो रोज़ पचास रुपये को का मान लीजिए तो आपसे वो डेढ़ सौ दो सौ रुपये मांगेगा जो आपको पे करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप पे नहीं करेंगे तो बहुत सारा ड्रामा होता है सड़क। थर्ड स्कैम का नाम है द फाउंड रिंग। ये सबसे ज़्यादा पेरिस में होता है। यहाँ पे कोई व्यक्ति आपके सामने उसकी रिंग गिरा देगा और आपसे आके पूछेगा क्या ये रिंग आपकी है। आप ऑफकोर्स बोलेंगे नहीं ये रिंग मेरी नहीं है, बट वो बोलेंगे कि ऑफकोर्स ये रिंग आपकी नहीं है, बट ये रिंग असली गोल्ड की है, अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको बेच सकता हूँ बहुत ही सस्ते दाम में, बट वो सस्ता दाम बहुत ही ज़्यादा हाई होगा, खासकर जब वो रिंग होगी वो नकली होगी। चौथा स्कैम है द बेबी स्कैम। ये वो सबसे ज़्यादा होता है रोम में। इसमें कोई लड़की आएगी आपके पास में, आप चल रहे हैं, आप बैठे हुए हैं, लेटे हुए हैं, जो भी आप स्ट्रीट पर हैं, आपके पास आके अपना बेबी दे देगी, जो मोस्ट ऑफ द टाइम एक डॉल होती है नकली। और वो बेबी आपके हाथ में देने के बाद जब आपको कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा, आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि क्या चल रहा है, कोई व्यक्ति आके या वही औरत आपकी पिक पॉकेट कर सकती है, आपके पैसे काट सकती है। नेक्स्ट स्कैम है जो कि होता है पेरिस और लंदन में। यहाँ पे इसको बोलते हैं द गेम स्कैम। आपने बहुत सारी मूवीज़ में भी देखा होगा कि तीन ग्लास रखे हैं, उसके अंदर एक बॉल है, आपको फाइंड करनी है कि बॉल कौन सी ग्लास में, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसे मिलेंगे। बट ऑफकोर्स वो जो बंदा आपके साथ में गेम खिलवा रहा है आपको, वो कितने सालों से यही काम कर रहा है, तो आप कभी भी वो गेम नहीं जीतने वाले हैं। ये चीज़ का आप ध्यान रखें। जब आप रोम या यूक्रेन की सड़कों पे घूम रहे होंगे तो most of the time chances ये हैं कि आपको सड़क पे चलते हुए एक खाली वॉलेट दिखे। अब आपको लगेगा एक खाली वॉलेट सड़क पे गिरा हुआ है, तो आप अपना खुद का वॉलेट चेक करेंगे। ऐसा हर कोई करता है, या इंस्टिंक्ट होता है। जब आप अपना खुद का वॉलेट चेक करेंगे तो कोई आपको सड़क पे देख रहा होता है कि आपने अपना वॉलेट कहाँ चेक किया, और थोड़ी देर बाद वो बंदा आपसे टकराएगा और आपका वॉलेट। द जैकेट स्कैम, ये सबसे ज़्यादा होता है ब्यूनस आयर्स में और रियो में, जो कि है ब्राज़ील में। अब यहाँ पे ये होता है, आपने अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, आपके ऊपर किसी ने, किसी व्यक्ति ने आपसे कोई टकराया और आपके ऊपर किसी टाइप का केचप, मस्टर्ड या कुछ भी गिरा दिया, इस बहाने से वो आपकी हेल्प करना चाहेगा कि चलो मैं क्लीन कर देता हूँ। जब आपको क्लीन कर रहा होगा तो आपकी जैकेट के साथ में, आपके कपड़े के साथ में आपके पैसे भी क्लीन कर देगा। नेक्स्ट स्कैम इस्तानबुल का सबसे मशहूर स्कैम है। आप किसी पब्लिक प्लेस में होंगे, कोई आपसे टकराएगा और अपना शू ब्रश गिरा देगा आपके सामने।
अब ऐसे आपको सॉरी कहने के बहाने वो आपका शू साफ़ करने लग जाएगा, बट एक बार आपके शू साफ़ करने के बाद में वो आपसे बहुत ज़्यादा पैसों की डिमांड करेगा। अगर आप स्पेन की मशहूर सिटी मैड्रिड में घूम रहे हो एज ए टूरिस्ट तो एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर कोई लड़की या कोई औरत आपको रोज़मेरी आके देती है, आपको बोलती है कि लो रोज़मेरी, मैं आपका फॉर्चून पढ़ के बताती हूँ, आपका फ्यूचर पढ़ के बताती हूँ, तो प्लीज़ उस चीज़ को इग्नोर करना, क्योंकि वो करने के बाद वो आपसे बहुत ज़्यादा पैसे की डिमांड करेगी। अगर आप यूरोप की किसी भी कंट्री में घूम रहे हैं as a couple, as a family, आप एक दूसरे की फ़ोटो ले रहे होंगे। ऑफकोर्स कभी कभी हमें लगता है कि कोई हमारे के फ़ोटो ले ले, आप किसी दूसरे इंडिविजुअल को अपना कैमरा देते हैं फ़ोटोज़ लेने के लिए, तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि वो आपका कैमरा लेकर भाग ना जाए। ऐसा यूरोप में बहुत ज़्यादा होता है, तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आप न्यूयॉर्क सिटी में घूम रहे हैं और कोई आके आपके सामने गाना गाना स्टार्ट कर देता है, कोई आर्टिस्ट, और आप वहाँ पे पाँच मिनट खड़े हो जाके उससे गाना सुनने लग जाते हैं, फिर वो आपसे बोलता है कि आपको मेरा गाना अच्छा लगा तो ये लो मेरी सीडी। सीडी लेने के बाद एक बार जैसे आपने सीडी पर हाथ रखा, वो आपको पैसे देने के लिए बोलेगा अच्छे खासे। तो इस चीज़ को अवॉइड करना अगर आप न्यूयॉर्क में हैं तो। थाईलैंड की एक छोटी सी सिटी है जिसका नाम है कॉन्फानांग। अगर आप वहाँ पर टैक्सी ड्राइवर को यूज़ करते हैं, टुक टुक ड्राइवर को यूज़ करते हैं, आप किसी पार्टी में जाने तो चांसेस ये हैं कि वो बंदा, वो ड्राइवर आपको बोलेगा कि किसी टाइप के ड्रग्स ले लीजिए, ख़रीद लीजिए। एक बार जब आप उसको ले लेंगे तो नकली पुलिस आएगी, आपको अरेस्ट करने के लिए धमकी देगी और उसके लिए आपको उससे बहुत ज़्यादा पैसे लेने के लिए बोलेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, फर्स्ट ऑफ ऑल अनजान व्यक्ति से ड्रग्स लेने ही नहीं है, सेकंड ड्रग्स लेने ही क्यों है। अगर आप थाईलैंड में ओवरनाइट बस लेते हैं एक सिटी से दूसरी सिटी जाने के लिए, तो आपको पता होगा आप लगेज बस के कंपार्टमेंट में डाल सकते हैं अगर आपके पास हैवी लगेज है तो। पर एक चीज़ का ध्यान रखें, जब आप लगेज कंपार्टमेंट में डालते हैं तो शायद ये हो सकता है कि आपका लगेज कोई चुरा ले और ड्राइवर आपको मना कर दे कि आपने कभी लगेज डाला ही नहीं। नेक्स्ट स्कैम एशिया में बहुत ज़्यादा होता है। आपने किसी शॉपकीपर को पैसे दिए, करेंसी दी और उसने उसको ड्रॉप कर दिया, फिर उठाने के बाद आपको बोल रहा है कि आपने कम पैसे दिए, आपने मुझे ये नोट या ये सिक्का दिया ही नहीं, और आपसे और ज़्यादा पैसे की डिमांड करेगा। जब मैं पैसे बोल रहा हूँ तो I mean वहाँ की लोकल करेंसी। अगर आप सैन होजे में और वहाँ पर जाके आप कार रेंट पे लेते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखें, वहाँ पर एक बहुत कॉमन स्कैम है, वो ये कि आप जब रेंट पे कार लेंगे तो जो लोकल कोई आदमी होगा जो ऑफकोर्स उनके साथ में मिला होगा, वो आपके टायर पंचर कर देगा। जब आप पंचर सही कर रहे होंगे तो कोई आपकी कार से आके आपकी वैल्यूएबल चीज़ें उठा के ले जा सकता है, जैसे कि आपका वॉलेट हो गया, आपका फ़ोन हो गया। यूरोप में बहुत ज़्यादा जेब काटने वाले घूमते हैं, तो अगर आप बस या ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं तो भीड़ भाड़ से बच के रहिए और इस चीज़ का ध्यान रखिए। इसके अलावा अगर आप लास वेगस में हैं तो एक चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, अगर आप वहाँ पर टैक्सी लेते हैं एयरपोर्ट से अपने होटल के लिए तो चांसेस ये हैं, क्योंकि ऑफकोर्स भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा रश होता है, तो कोई आपका सामान उठाए अपनी टैक्सी में रखें।
सामान तो रख लेगा टैक्सी में, बट आपको छोड़ देगा। अगर आप बार्सिलोना में हैं और बार्सिलोना में शॉपिंग के टाइम या किसी भी जगह पे आप अपना कार्ड यूज़ कर रहे हैं किसी कैशियर को देके, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि वो कैशियर आपके कार्ड की फ़ोटोज़ नहीं खींच रहा हो। एक बार आपकी कार्ड की फ़ोटो खींच ली, उसको रेप्लिकेट कर सकता है और आपके पैसे जितने मर्जी चाहे उतने उड़ा सकता है। बैंकॉक में और थाईलैंड में एक और बहुत ही ज़्यादा कॉमन स्कैम ये है कि वो लोग आपको फेक ज्वेलरी बेचने का ट्राई करेंगे, जो कि बहुत ही हाई प्राइस में होगी। तो ज्वेलरी ख़रीदना अवॉइड कीजिए, खासकर फेक जगहों से। फेक पुलिस बहुत ही ज़्यादा मशहूर है मैक्सिको सिटी में, बोगोता में, बैंकॉक में। अगर आप इनमें से किसी भी सिटी में हैं तो फेक पुलिस का ध्यान रखें, क्योंकि फेक पुलिस आपके पास में आकर आपको बोल सकती है कि करेंसी फेक चल रही है, मुझे आपकी करेंसी दिखाई है, वो फेक है कि असली है। ऑफकोर्स देखने के बाद वो आपकी करेंसी ले लेगा, अगर फेक होगी नहीं होगी फ़र्क नहीं पड़ता है, आपके पैसे चले जाएंगे। इसके साथ ही अगर आप पेरिस या लंदन में हैं और वहाँ पे आप कोई भी अच्छा शो देखना चाहते हैं, किसी अम्यूज़मेंट पार्क में जाना चाहते हैं, आप लाइन में खड़े हुए हैं और कोई लोकल व्यक्ति आपके पास में आके ये बोलता है कि आपको लाइन में खड़े होने की कोई ज़रूरत नहीं है यार, आप मुझसे टिकट खरीद सकते हैं, तो प्लीज़ ऐसा मत करना। वो टिकट नकली होगा, आपको ज़्यादा प्राइस देना पड़ेगा और ऑफकोर्स वापस से लाइन में खड़ा होना पड़ेगा असली टिकट खरीदने के लिए। मसाजेस सबको पसंद होते हैं। अगर आप बहामास या बारबाडोस में हैं, वहाँ पे आप मस्त बीच के पास लेटे हुए हैं और कोई आपके पास में आके ये बोलता है कि वो आपको मसाज देना चाहता है, प्लीज़ एक बार मसाज लेके देखिए। वो आपको ऑफकोर्स दो चार मिनट फ्री का मसाज देगा, उसके बाद ही will stand there और आपसे डिमांड करेगा और ज़्यादा पैसे की और ऑफकोर्स आपको मसाज देगा, जो कि अच्छा हो या नहीं हो फ़र्क नहीं पड़ता एट this moment, but वो आपसे बहुत ज़्यादा पैसों की डिमांड करेगा। बार्सिलोना एंड मैड्रिड में एक और चीज़ काफ़ी ज़्यादा कॉमन है, अगर आप किसी भी होटल में रूम में रह रहे हैं तो दो लोग आएंगे, आपसे बोलेंगे वो आपका रूम इंस्पेक्ट करना चाहते हैं और इंस्पेक्ट करने के बहाने आपकी वैल्यूएबल चीज़ें उठा के ले जाएंगे। इसी के साथ अगर आप यूएसए में हैं, आप किसी होटल में रुके हुए हैं जो कि ज़्यादा अच्छा नहीं है, एक नॉर्मल सा होटल है, तो हो सकता है कोई आपके डोर के नीचे से किसी भी टाइप का फूड मेन्यू स्लाइड कर दे। ऑफकोर्स आपको बाहर जाना नहीं किसी भी टाइप के खाना खाने के लिए, आप उस कॉल करके आपके खाने के लिए मंगाएंगे, बट ऑफकोर्स आपके पैसे आपके बैंक अकाउंट से कट चुकेंगे और कोई भी टाइप का या किसी भी टाइप का खाना नहीं आएगा। अगर आप इटली में रोम, मिलान या फ्लोरेंस कहीं पर भी घूम रहे हैं और अचानक से आपको बच्चा घेर लेते हैं, यानी कि बहुत सारे बच्चे आपको घेर लेते हैं और try to sell you newspaper हो गया, पेंटिंग हो गई, पोस्ट कार्ड हो गया, तो प्लीज़ मत खरीदना। अगर आप नहीं भी खरीदते हो तो एक चीज़ का ध्यान रखना कि इस टाइम पे जब आपको लोग डिस्ट्रैक्ट कर रहे हो तो कोई आपकी जेब ना काट ले। अगर आप ग्रीस की कैपिटल एथेंस में हैं, खासकर अगर आप अकेले आदमी हैं, तो आप वहाँ पे किसी भी रेस्टोरेंट कैफ़े में बैठ के अपना खाना खा रहे हैं और कोई अट्रैक्टिव वुमन आपको अप्रोच करती है लंच, डिनर या बाहर के लिए, तो प्लीज़ उसको अवॉइड करना, क्योंकि आपकी दो मिनट की गलती आपको काफ़ी ज़्यादा लंबा चौड़ा बिल भिजवा सकती है और आपको वो पैसे पे करने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। ये थे कुछ कॉमन स्कैम्स जो वर्ल्ड वाइड होते हैं अलग अलग कंट्रीज़ में। आप जहाँ पर भी जाएँ आपके साथ हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। मैं आशा करता हूँ नहीं होंगे, ना आपके साथ ना मेरे साथ। फिर भी ध्यान रखें तो क्या बुरी बात है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय।